हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Sharma engineering draw में आप सभी बने रहिए। कल जो ये जो ये वाला जो क्वेश्चन जो आइसोमेट्रिक भी हुए जो कल हमने अपलोड किया था, तो उस पर कमेंट आया हुआ था कि सर आ, मतलब कि इसका ऑर्थोग्राफी बना करके आप अपलोड कीजिए, ठीक है। तो आज मैं आपको ऑर्थोग्राफी इसका बताने वाला हूँ एकदम सही तरीका से। उसमें हर चीज़ का जिक्र किया गया है, टू एच और एच बी और फोर एच कहाँ कहाँ पर यूज करनी है, और ठीक है। तो आ, सब एकदम अच्छे तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये हमारा फ्रंट हो गया, जो कि फ्रंट में अगर इधर से फ्रंट से हम देखते हैं तो हमारा ये वाला पार्ट दिखेगा, ये ये दिखेगा और ये भी दिखेगा, ये दिखेगा और ये दिखेगा, ठीक है। ये दोनों पार्ट नहीं दिखेंगे, ठीक है। और ये हमारा साइड हो गया, इधर से देखने पर ये हमारा साइड हो गया, साइड में सिर्फ ये दिखेगा और ये दिखेगा, फिर ये नहीं दिखेगा, ठीक है। और टॉप से, और टॉप हमारा ये हो गया। टॉप से अगर देखेंगे, टॉप में अगर ऊपर से देखेंगे तो ये ऊपर वाला पार्ट दिखाई देगा, ऊपर वाला जो ये फेस है ये दिखाई देगा। और ये जो हमने बीच का मतलब डिस्टेंस जो इधर से लिया है और इधर से लिया है और दस का भी, तो ये चारों तरफ से मतलब इस साइड से और इस साइड से दस दस दिखेगा, और इस साइड से और इस साइड से बीस बीस एम एम मतलब कि गैप दिखेगा, ठीक है। यानी कि ये फेस दिखेगा और ये चारों ओर से ये जो फेस है ये दिखेगा, ठीक है। तो चलिए हम ड्रॉ करना शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लें कि इसकी मतलब कि हाइट कितनी है। तो हाइट हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हाइट साठ एम एम है, ठीक है। और ये वाला जो है ये हो ये हो गया हमारा तीस, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का माप हमारा तीस होगा। आपको पिछले वीडियो में आपको जब ड्राइंग किया था बताया था कि ये बॉक्स जो है ऊपर वाला बॉक्स ये तीस का स्क्वायर होगा। तो जाहिर सी बात है कि चारों भुजा जो भी है वो तीस ही का होगा, ठीक है। तो हम इसको तीस ले ले रहे हैं, यानी कि साठ तीस नब्बे। अब रही बात कि फ्रंट किधर बनेगा और साइड किधर बनेगा थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में, तो आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताया था आपको। मानते हैं कि ये जो नब्बे नब्बे डिग्री एंगल पर जो लाइनिंग जो खड़ी है आइसोमेट्रिक व्यू का, आपको वहां पर पेंसिल रख देनी है। पेंसिल से अगर मानिए कि जो राइट में दिखेगा वो राइट में बनेगा, जो लेफ्ट में दिखेगा वो लेफ्ट में बनेगा। तो यहाँ से हमारा लेफ्ट साइड में फ्रंट दिख रहा है, यानी कि नीचे हम फ्रंट बनाएंगे लेफ्ट साइड में इधर और राइट साइड में साइड बनाएंगे, ठीक है। और फ्रंट के जस्ट ऊपर हम टॉप बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए ड्रॉ करते हैं। तो इसका हाइट हमने कितना बताया था, इसका हाइट हमने बताया था नब्बे। तो हम क्या करेंगे, नब्बे पर डॉट लगा लेंगे।
ये हमारा हाइट नब्बे हो गया और इसको इक्वल करने के लिए हम एक और कहीं पर भी नब्बे ले लेंगे ताकि एकदम बराबर हो, ठीक है। और इसको हम मिला देंगे। हमने तो इसका हाइट पता कर लिया, अब हमको पता करना है कि इसका वेट कितनी है, यानी कि चौड़ाई कितनी है, ठीक है। तो चौड़ाई कितना है, फिफ्टी और दस दस, यानी कि पचास दस साठ दस सत्तर, यानी कि चौड़ाई हमें सत्तर ले लेनी है। तो चौड़ाई हम सत्तर ले लेंगे यहाँ से, ठीक है। और यहाँ भी हम एक सत्तर पर डॉट कर दे रहे हैं ताकि इक्वल हो। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कहीं पर भी कर सकते हैं, सिर्फ लाइन बराबर करने के लिए, लाइनिंग जो ड्रॉ करेंगे उसको बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ध्यान अब यहाँ देना है कि फ्रंट व्यू से दिखेगा कौन। तो मैंने आपको बताया था ये वाला हिस्सा दिखेगा, ठीक है, ये वाला जो फेस है ये दिखेगा और ये दिखेगा। तो कल हमने ड्राइंग करते वक्त बताया था को मतलब जो ये जो दस दस का डिस्टेंस लेकर के जो बीच में जो ये होल बनाया गया है, तो क्या करेंगे, दस दस का डिस्टेंस हम लेंगे आगे से बस, ठीक है। तो हम दस दस का डिस्टेंस ले ले रहे हैं, बिल्कुल इजी है, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दस दस का डिस्टेंस ले रखा है। कल जिस तरह से हमने लिया था आज सेम उसी तरह से हम लेंगे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है। अब क्या देखना है कि हमको ये मिला करके और ये वाला मिला करके, यानी कि यहाँ से यहाँ तक साठ लिया था और तीस, तब न मतलब दोनों को ऐड करके हमने नब्बे बताया था। अब हमको क्या करना है कि साठ पता करना है, यानी कि सिक्सटी पता करना है। तो सिक्सटी पता करने के लिए दोनों तरफ से माप लेंगे, या ये हो गया हमारा सिक्सटी पर यहाँ पर डॉट लगा लिए और एक हम यहाँ पर भी डॉट लगा ले रहे हैं। अब हम इसको ड्रॉ कर देंगे एक लाइन इस पर भी, हो गया। इससे क्या होगा कि ये हमारा फ्रंट में भी लाइनिंग आ गया और ये लाइन हमारा साइड व्यू में दिखे, मतलब कि हेल्प मिलेगी इसको बनाने में। अब हमें इस फ्रेम, ये जो बाहर वाला जो फ्रेम है, अब इसके अंदर ना हमको ये बनाना है, ठीक है। तो हमने इधर से तो दस का डिस्टेंस ले, ले लिया, अब ऊपर से भी हम ले लेंगे, ठीक है। सॉरी, ऊपर से हमने ले लिया है, अब साइड से लेंगे। साइड से हम अब यहाँ से हम लेंगे दस दस का डिस्टेंस। अब क्या करेंगे, हम एक लाइनिंग कर देंगे यहाँ पर, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। और इसको भी हम बिल्कुल सीधा एकदम ले जाएंगे, एकदम स्ट्रेट में ले जाएंगे। नीचे वाला तो हमने ये पार्ट ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब हमको क्या करना है, ये वाला पार्ट ड्रॉ करना है और ये वाला पार्ट ड्रॉ करना है और ऊपर वाला, ठीक है। तो चलिए हम ड्रॉ करके बताते हैं। अब ये वाला जो हमने दस का जहाँ पे डॉट एड किया था, अब इसको भी हम पूरा कर दे रहे हैं, ठीक है। और इधर भी हमने ले रखा है। अब देखिए, अब हमारा ये वाला जो हिस्सा है, यानी कि ये वाला जो फेस है, ये तो रेडी हो गया बन के। देखिए यहाँ पर ये रेडी हो चुका। अब क्या करना, अब ये वाला जो बॉक्स है, जो आगे का फेस है, जो फ्रंट से दिख रहा है, अब उसको हमने ड्रॉ करना है। तो ड्रॉ करने के लिए हम क्या करेंगे, जो कल हमने 20 का जो डिस्टेंस इधर से लिया था और 20 इधर से लिया था, तो दोनों ओर से हम इस तो हम इसमें भी दोनों ओर से बीस बीस लेंगे, ठीक है। दस दस बीस, ठीक है, दस दस बीस यहाँ से भी ले लेंगे और इधर से भी हम 20 ले लेंगे, ठीक है। दोनों ओर से हमने तो 20 ले लिया। अब इसको लाइनिंग करने के लिए हमको नीचा भी 20 लेना होगा, तब ना जाकर के बराबर होगा। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, इधर 20 लेंगे। तो हमने 20 पीस का ले लिया। अब इसको क्या करेंगे, हम एक इस पर लाइन ड्रॉ कर देंगे एक, ये हो गया हमारा। और इधर से भी हम जो लिया था इस पर भी हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब हमारा फ्रंट व्यू बन के रेडी हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम साइड व्यू बनाएंगे। तो चलिए पहले हम फ्रंट व्यू को जो लाइनिंग दिखानी है हमको, पहले आपको दिखा दे रहे हैं, उसके बाद हम साइड व्यू में लग, लग। अब यहाँ पर गौर कीजिए, हमको पहले यहाँ इधर से बना रहे हैं, ठीक है। इधर से पहले हमको ये लाइनिंग 60 पूरा करना है। तो डार्क करने के लिए हम क्या बोले थे, जहां पर हमने 60 लिया था वो 60 वाला लाइन पूरा हमको क्या करना है, एचबी से डार्क कर देनी है, ठीक है। ये हो गया हमारा, जितना चाहो उतना डार्क कर, कर दीजिएगा। और इधर से भी नीचे वाला भी होगा हमारा, ऊपर वाला भी होगा, ठीक है। ये वाला जो बाहर वाला जो ये फ्रेम है, यानी कि जो व्यू है, ये हमारा मतलब रेडी हो गया। अब अंदर वाला दिखानी है लाइन हमको। अब अंदर वाला दिखाने के लिए हम ये अंदर वाला को हम डार्क करेंगे।
ठीक है, ये हमारा रेडी हो गया। अब ये हमारा फ्रंट व्यू का मतलब ये वाला भाग रेडी हो गया। अब ऊपर वाला ये फेस बनाना है, तो ये वाला फेस हमारा ये होगा, ठीक है। ये चारों लाइन यानी कि ये लाइन और ये लाइन और इस लाइन को हमको एच बी से डार्क करनी। देख सकते हैं आप, इसको भी हमने पूरा कर दिया। अब चलिए, अब चलते हैं हम, हम साइड व्यू में, ठीक है। अब साइड व्यू हम ड्रॉ करेंगे आपके सामने, आपको बताने बताएंगे। अब साइड व्यू ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हम इसकी चौड़ाई देखेंगे, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है, लेंथ मतलब कि अगर पूरे व्यू की बात की जाए तो ये लेंथ कहलाएगा, लेकिन अगर सिर्फ अगर साइड व्यू का बात की जाए तो ये वेट कहलाएगा, ठीक है। तो इसकी माप कितना है, 50 का है। तो इधर से हम आपको बताए थे साइड व्यू में ये वाला पार्ट दिखेगा और ये वाला पार्ट दिखेगा, ठीक है। तो इसकी हम माप निकाल लेंगे, तो माप देखेंगे कितना है हमारा, 50 पर हमने डॉट कर लिया इधर भी और ऊपर भी डॉट कर ले रहे हैं 50 पर, ठीक है। इसको हम आपस में मिला देंगे, थोड़ा ऊपर भी ले जा रहे हैं इसको हम, क्योंकि ये ड्रॉ बहुत ही बड़ा बनने वाला है। अब जरा यहाँ पर गौर कीजिए, साइड व्यू से अगर हम इसको, इस व्यू को अगर ऐसे घुमा दे रहे हैं तो साइड व्यू से ये वाला ये वाला भाग तो खैर दिखेगा ही, लेकिन साइड में कितना गैप है, यहाँ से यहाँ तक 10 का गैप है और यहाँ से यहाँ तक 10 का गैप है। तो हम साइड में दोनों तरफ से 10-10 का गैप लेंगे, ठीक है। तो उस तरह करने के लिए, गैप लेने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ से हमको 10-10 गैप लेंगे जब, तो हम डॉट कर लेंगे पहले, नीचे भी डॉट कर लेंगे हम, ठीक है। नीचे भी हमने डॉट कर लिया। अब इसको क्या करेंगे, हम मिला देंगे, ठीक है। इसको भी हम मिला दे रहे हैं। अब हमारा साइड व्यू भी बन के रेडी हो गया। अब देख सकते हैं ये वाला व्यू दिया है, मतलब कि ये है, ये वाला जो फेस है तो हमारा ये हो गया, और ऊपर वाला जो हम आपको बताया था ये ये हो गया, ठीक है। अब चलिए इसको हम डार्क करके बताते हैं, जो जो लाइनिंग हमको दिखानी है उसको हम डार्क कर दे रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये डार्क करेंगे, ठीक है। ठीक है, आप देख सकते हैं जो हमको फ्रंट व्यू में मतलब साइड व्यू में जो दिखाना था वो हमने ड्रॉ कर लिया। अब चलते हैं हम टॉप व्यू में, ठीक है। और टॉप व्यू में आपको देखना है कि अगर इस व्यू को अगर ऊपर से ऐसे घुमाते हैं, जैसे कि फ्रंट व्यू हमारा नीचा चला जाएगा और ये वाला व्यू हमारे सामने आएगा, ठीक है। तो अगर देखेंगे तो हमारा ये दिखेगा, ये वाला पार्ट दिखेगा और ये दिखेगा और ऊपर से बस ये दिखेगा, तो उसके पहले क्या करेंगे, हम इसका माप पता करेंगे। तो इसका माप से जितना ये होगा उतना ही ये होगा, और जितना ये होगा उतना ही ये होगा और ये होगा, ठीक है। तो ये 50 है तो फ्रंट में भी सॉरी टॉप में भी ये 50 का ही होगा, ठीक है। ये 50 का होगा और ये हमारा ये कितना का लिया था, 50 60 70, ये 70 का होगा और ये 50 का होगा। तो हम यहाँ से ऊपर 50 ले ले रहे हैं, ठीक है। एक इधर 50 ले ले रहे हैं, हो गया, और एक इधर भी 50 ले ले रहे हैं, ताकि जो हम लाइनिंग का एकदम सीधा हो। अब हम लाइन एक ड्रॉ कर दे रहे हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि अब हमें इधर से 10-10 का डिस्टेंस लेना है, यानी कि 10 इधर से और 10 उधर से, फिर इधर से भी 10 इधर से और 10 इधर से, ठीक है। और इस साइड से हमको, इस साइड से हमको 20 इधर से लेना है और 20 इधर से लेना है। तो इसीलिए हम आपको बोलते हैं कि जब भी कोई लाइन ड्रॉ करे एकदम पूरा आर पार ड्रॉ करें। देखिए अगर हम 20 लेंगे तो 20 तो पहले से ही ऑलरेडी है, ठीक है। जब जब मैं फ्रंट बना रहा था तो इसलिए आपको बोल रहा था जो भी लाइन करें वो मतलब कि एकदम आर पार करें, सीधा स्ट्रेट करें, ठीक है। उससे क्या होगा कि हमारा कोई भी व्यू, चाहे फ्रंट हो चाहे साइड हो या चाहे टॉप हो, बनाने में कोई भी दिक्कत समस्या नहीं आएगी, ठीक है। तो 20 तो हो गया है हमारा। वो कैसे मैं आपको बोल रहा हूँ कि इधर से जब 10 का डिस्टेंस है और इधर से 20 का डिस्टेंस है, तो इस व्यू को अगर ऐसे देखा जाए तो नीचे होगा 10, ठीक है, इधर से होगा 10 10, यानी कि ऊपर से भी 10 और नीचे से भी 10 लेंगे, तो ये हो गया। तो हम ऊपर से भी 10 10 ले, ले ले रहे हैं, ठीक है, और इधर भी 10 ले ले रहे हैं हम। अब हम लाइन ड्रॉ कर दे रहे हैं, इसको मिला दे रहे हैं आपस में। कितना लिया था, कितना 10 यहाँ पर है, और हम इसको भी आपस में मिला देंगे, ठीक है। अब जो है हमारा फ्रंट भी टॉप भी, भी बन के रेडी हो गया, आप देख सकते हैं। सिर्फ हमको आ, अब हमको क्या करना है, ये जो अंदर वाला जो बॉक्स है इसको बस हमको लाइनिंग ड्रॉ करनी है, ठीक है, और बाहर वाला सब बस हो गया, इसमें कोई इसमें कुछ भी नहीं। बीच वाला भी ड्रॉ करेंगे, बीच वाला को भी हम डार्क कर दे रहे हैं और नीचे से भी ये भी कर देंगे।
ठीक है। अब क्या करेंगे कि अब इसमें एक और इम्पोर्टेंट बात छिपी हुई है, एक और मतलब कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन छिपी हुई है इसमें, जो कि ड्राइंग तो आपने बना लिया, ऑर्थोग्राफी तो आपने बना लिया, लेकिन एक और बात इसमें दिखाना है, एक और चीज दिखाना है हमको। जैसे कि मानते हैं कि ये इस साइड व्यू है, ठीक है, फ्रंट से तो ये वाला होल जो है अंदर वाला ये तो दिख रहा है सब, मतलब साइड व्यू में, लेकिन सॉरी फ्रंट व्यू में अगर साइड व्यू ऐसे घुमा दिया जाए तो कोई नहीं बता सकता कि अंदर होल है कि क्या है। तो इसको हम क्या करेंगे, दिखाएंगे शेडेड से, यानी कि डॉटेड लाइन से इसको दिखा देंगे हम, ताकि अंदर है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, सेंटर लाइन एक ऐसे कम, इसको हम हिंदी में बोलते हैं काल्पनिक, और यही सेम प्रोसेस हमको टॉप में भी करना है, ताकि टॉप में भी अगर ऊपर देखेंगे तो ये हमको दिखाना बहुत ज़रूरी है। तो इसको क्या करेंगे हम, ये हम कितना बार दिखाएंगे, ये हम दिखाएंगे दस पर ऊपर से भी। तो हम यहाँ से नहीं, हम इस मतलब कि ऊपर से हम ये वाला लाइन को हम दिखाएंगे, ठीक है। डॉटेड लाइन से हम इसको भी दिखा देंगे। हम तो एचबी से कर रहे हैं, लेकिन आप एचबी से मत कीजिएगा, आप टू ए से कीजिएगा, ठीक है। अब हमारा orthographic projection बिल्कुल कंप्लीट हो, हो गया। अब क्या करेंगे, इसका हम डायमेंशन दे देंगे। इसका हम एक सिंबल भी बना देते, लेकिन कहीं पर जगह नहीं बची है। हम चाहें तो इस पर भी बना सकते हैं, लेकिन नहीं, हम बना भी देंगे, ठीक है। रह गया कि अगर जब भी ऑर्थोग्राफी बनाए तो सिर्फ यहाँ पर बनता है सिंबल, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर बनाइएगा तो और ज़्यादा अच्छा है, कहीं पर मत बना दीजिएगा, उसका भी एक नियम होता है, ठीक है। तो चलिए हम इसका डायमेंशन दे दे रहे हैं। अब जैसे देख लीजिए, हमने तो मतलब कि डायमेंशन तो दे दी, लेकिन इसमें ये भी देखना है कि क्या हमने बनाया है तो क्या ये सही है या गलत है। इसको हम जानने के लिए क्या करेंगे, ये जो लाइनिंग है, ये जो हमने ये जो बॉक्स बनाया गया है, ये तो खैर अपने आप बनता है, ठीक है। जब आप बनाइएगा ना तो ये अपने आप बन के रेडी होता है। तो इसको क्या करेंगे, अब हम मिलाएंगे यहाँ से, यहाँ से एक लाइन खींचेंगे। अगर ये जो भी इसमें कोने हैं, कॉर्नर, सब अगर टच करते हुए आगे निकल जाएगी तो समझिए आपका ऑर्थोग्राफिक सही है। अगर नहीं, कोई भी कॉर्नर अगर आप बनाते हैं अगर टच नहीं किया तो समझिए आपने जो भी माप लिया है, यानी ऑर्थोग्राफी जो भी आपने जो भी किया है, जहां से भी माप लिया है, कहीं से भी लिया है, मतलब कम बेस कहीं भी, तो समझिए कि आपका ऑर्थोग्राफी गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, इसलिए बोलते हैं कि माप एकदम बिल्कुल लीजिएगा सही से। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेम मिल रहा है, ठीक है।
एकदम पूरा मिल गया। इसका मतलब हमारा ऑर्थोग्राफी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको इसमें कुछ भी पूछना हो, ठीक है, तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो जो भी अपलोड करूँ आपके मतलब कि आपको पहले मिले, नहीं तो आप वीडियो मिस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा सबसे ऑर्थोग्राफिक बनाने का सबसे अच्छा तरीका है, इससे बेटर तरीका कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन इसमें भी ध्यान देना है हमारा टू एच कहाँ भी बार यूज करना है और फोर एच कहाँ पर यूज करना है और एच पी कहाँ पर यूज करना है, ठीक है। तो टू एच के लिए डायमेंशन, डायमेंशन के लिए टू एच, और जो हमने सबसे पहले जो हमने खाका तैयार किया, ग्राफिक किया, उसके लिए फोर एच का यूज करेंगे और डार्क करने के लिए एच बी का यूज करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल बाय, फिर मिलेंगे किसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ।